दोस्तों welcome T9schools. दोस्तों आप STOCK TRADING पर इंडियन गवर्नमेंट 30% से ज्यादा TAX लगाने वाली है F&O SEGMENT पर। और दोस्तों ये न्यूज अपडेट आ रहा है, हर जगह पर ये न्यूज छाया हुआ है और दोस्तों बजट में इसको लेकर न्यूज आने वाली है, ये कहा जा रहा है। लेकिन दोस्तों ऐसा फैसला आने के बाद क्या स्टॉक मार्केट पूरी तरह से क्रैश कर सकता है? क्या जो बड़े स्टॉक ब्रोकर हैं, जीरोधा जैसे, अपस्टॉक्स जैसे, ग्रो जैसे, वो भी बर्बाद हो सकते हैं? क्या आपका जो पैसा यहाँ पर जमा है उस पर भी कुछ ना कुछ प्रभाव देखने को मिल सकता है? इस सभी के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, बड़ी न्यूज अपडेट आ रही है हर जगह से। और दोस्तों यहाँ पर government of India is considering a proposal to impose higher income tax on the F&O segment in the upcoming union budget. This is because the government is quite worried about retail traders losing tons of money in the derivatives market. ये बात तो बिल्कुल गलत लग रही है कि गवर्नमेंट को वरीड है लोगों की कि वो पैसा खो देंगे। अगर ऐसा होता तो दोस्तों गवर्नमेंट कुछ और सोचती, लेकिन दोस्तों गवर्नमेंट की आईज जो है लगातार हर साल यही रहती है कि किस तरह से ज्यादा से ज्यादा TAX लोगों से यहां पर वसूला जाए। जब से ये गवर्नमेंट आई है, जब से ज्यादातर तो यही देखने को मिल रहा है कि TAX किस तरीके से यहां पर वसूला जाए लोगों से, उसी पे हर साल लगभग फोकस रहता है। कुछ ना कुछ नया तरीका हर साल निकाल लिया जाता है, भले से ही उससे पब्लिक का लॉस हो या फिर कंट्री का ही लॉस क्यों ना हो। ये एक मुख्य कारण है जिसकी वजह से आपको पता ही होगा कि कई हजार मिलियनेरी हर साल भारत को छोड़कर विदेशों में चले जाते हैं, क्योंकि वहां पर उन्हें TAX कम देना पड़ता है। The government and regulators have been worried for quite some time about the increased participation for retail investors in the derivative market. There are fears that if market corrects. और दोस्तों ये बहुत बड़ी लाइन है, क्या सरकार को भी यहां पर डर है कि मार्केट क्रैश करेगा आने वाले टाइम में, बड़े लेवल पर क्रैश करेगा? क्योंकि दोस्तों इस न्यूज में भी ये बात साफ निकल कर आ रही है कि यहां पर डर बना हुआ है कि अगर मार्केट क्रैश होता है तो कुछ लोगों का यहां पर काफी नुकसान हो जाएगा अगर F&O SEGMENT पर यहां पर लगाम नहीं लगाई गई तो। तो दोस्तों क्या डर बना हुआ है गवर्नमेंट को कि हमारा मार्केट पूरी तरह से क्रैश करने वाला है आने वाले समय में, जो 4-5 साल के अंदर गेन किया है मार्केट ने, यही क्या वापस से बारह-तेरह हजार रुपए पर निफ्टी जाने वाला है, 15,000 पर निफ्टी जाने वाला है? ऐसा क्यों बोल रही है आखिर गवर्नमेंट? ये भी एक यहां पर सोचने वाली बात है। क्यों सरकार यहां पर यह फैसला लेना चाहती है, ये भी एक सोचने वाली बात है। तो दोस्तों क्या यहां पर स्टॉक मार्केट गिरने वाला है? वैसे तो मार्केट गिरे ना गिरे, लेकिन दोस्तों गवर्नमेंट के अगर ऐसे फैसले आते रहेंगे कि STOCK TRADING जो कि सालों से चला आ रहा है, लाइफ टाइम से चला आ रहा है, जिसे एक प्रोफेशनल तरीका माना जाता है इनकम जनरेट करने का, और लोग अपने स्किल से यहां पर कमाते हैं, जो लोग नहीं कमाते उन्हें भी साफ-साफ पता है कि यहां पर रिस्क कितना ज्यादा है। अगर इस तरह की चीजों पर भी सरकार लगाम लगाने की कोशिश करेगी या एक इरेगुलर तरीके से या गलत तरीके से TAX वसूलने की कोशिश करेगी तो दोस्तों जरूर मार्केट धड़ाम हो सकता है, इसमें बिल्कुल भी डाउट नहीं है। आपकी इस सब के बारे में क्या राय है इस वीडियो के कमेंट्स में जरूर बताएं, आपको क्या लगता है। और दोस्तों ये जो सरकार TAX इंप्लीमेंट करने जा रही है F&O SEGMENT से, इससे मार्केट का कितना नुकसान होगा, बड़ी जो एक्सचेंजेज हैं, ब्रोकर्स जो हाउस है, उनका कितना नुकसान होगा, जिससे क्या आपने वहां पर जो स्टोर कर रखा है स्टॉक्स वो भी खतरे में आ सकते हैं क्या? क्योंकि दोस्तों जब एक्सचेंजेस का पैसा बनना बंद हो जाएगा, ज्यादातर पैसा कहाँ बनता है, इसमें ही बनता है F&O SEGMENT में ही। तो दोस्तों फिर ये मार्केट में एक्सचेंज करेंगे ही क्या, और मार्केट में एक्सचेंज करेंगे ही क्या, तो दोस्तों ये जो पैसा आपका यहाँ पर जीरोधा पर, अपस्टॉक्स पर, ग्रो पर और ऐसी ऐसी एक्सचेंजेस पर लगाया हुआ है, ये दोस्तों कैसे आपका यहाँ पर बच पाएगा, ये भी एक सोचने वाली बात है, समझने वाली बात है। Thank you दोस्तों, all the very best. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और दोस्तों अगर आप महीने का तीन से चार परसेंट अर्न करना चाहते हैं एक सेफेस्ट वे में, तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो telegram channel का लिंक है वो ज्वाइन करें, वहां पर जो लेटेस्ट लिंक है उस पर क्लिक करके साइन अप करें और उसके ऊपर की तरफ की जो वीडियो है वो वीडियो देख लें telegram channel में कि कैसे आप एक जबरदस्त अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। Thank you.